तो हमारे कक्षा 10वीं के सभी विद्यार्थियों, बिल्कुल चिंता मत करो, क्योंकि आपकी चिंता की जवाबदारी मेरी है। मैंने आपसे वादा किया है कि हकीकत में और वास्तव में अब की बार 90 पार के ऊपर चलना है। तो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ उसको एक बार जरूर देख के जाइएगा, ठीक है। थोड़ा धैर्य धारण करिएगा और अच्छे से समझिएगा। पूरे आपटित गद्यांश समझेंगे, श्लोक समझेंगे अपन, इसमें प्रत्यय समझेंगे, सब कुछ इसमें ऐड कर दिया जाएगा, अवकाश से लगाकर निबंध तक। बिल्कुल आपको संकोच नहीं करना है। देखिए मेरा उद्देश्य क्या है, आगे की चीज़ों को अपन बाद में करेंगे, एक एक नंबर को पहले अपन चार चार नंबर वाले चीज़ों को करेंगे। प्ले लिस्ट में एक लॉन्ग वीडियो दिखेगा आपको, उसको जरूर देखना है, ठीक है। बहुत ही जल्दी मैं अपलोड करने वाला हूं उसे, उसमें सारी चीज़ें समाहित है और अलग अलग भी मैंने डाल दी है, set A B C D E F, छह पेपर जो बच्चा करेगा बिल्कुल छाती पे हाथ धर के ठोक के बताता हूं, टॉपर करेगा। वास्तव में बनना है। देखिए झूठ बोलूंगा और कह दूंगा कि नहीं, डंके की चोट पे कहता हूं ये रियल है रियल है, तो बेटा मैं भरोसा आपका खोना नहीं चाहता। मैं उन्हीं बच्चों के साथ खड़ा हूं कि जो वास्तव में पढ़ना चाहते हैं, और मैं आपको छह पेपर दे रहा हूं और उन्हीं में से नहीं फंसता है तो फिर भले आप मेरे चैनल पर दोबारा मत आइएगा। एक पेपर को देखने से कुछ नहीं होने वाला, छह पेपर है, कंप्लीट करो और अच्छे पढ़ो। चलिए एक ही ये वीडियो में अपन काफी हद तक कवर करेंगे, जो जो बड़े बड़े क्वेश्चन है, दो दो नंबर, तीन तीन नंबर, चार चार नंबर के। चलिए तो शुरू करते हैं।
जन्मभूमस्य स्वर्गादपि गरीयसी। देखिए जननी और जन्मभूमि जो है ना, दोनों ही स्वर्ग से भी बढ़कर होती है, स्वर्ग से भी बढ़कर होती है। जन्मभूमि स्वर्गात उत्कृष्टतरा अस्ति। जन्मभूमि जो है स्वर्ग से भी उत्कृष्ट है। क्यों? क्योंकि सा, सा का मतलब था वहां लोकानाम, इस लोक के सभी व्यक्तियों को, है ना, शरणदायिनी शरण देती है, विविध खाद्य पदार्थ प्रदायिनी और विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ प्रदान कराती है। सर्व व्यवहार नाम लीला भूमि चा अस्ति, सभी प्रकार के व्यवहार लीलाएं इस भूमि पर हुई है। वैदिक ऋषि कथयति, वैदिक ऋषि कहते हैं माता भूमि, माता भूमि है। पुत्रो हम पृथिव्या, और हम इस पृथ्वी के क्या है, पुत्र है। वयम राष्ट्र भावाम राष्ट्र चरित्रम त्याग भावनाम विना राष्ट्रीय सं, राष्ट्रस्य संरक्षणम कर्तुम न परयाम। परस्पर भावनाम है ना, एक दूसरे से जो द्वेष की भावना है उसको छोड़कर, है ना, राष्ट्र मतलब उसको उस, उसको यदि हम धारण करेंगे तो राष्ट्र कदापि समृद्ध ना भवति, राष्ट्र कभी भी समृद्ध ना होगा। अतः अस्माभिः स्वार्थ परित्यज्य, अतः हमें अपने स्वार्थ को त्याग कर देशस्य देश की और देशवासी नाम और इस देश के सभी लोगों की सेवा सतत करनी है, हमेशा सेवा करनी चाहिए।
देखिए, चाहे आपको अर्थ आता हो या ना आता हो, या मेरी तरह टूटला फुटला अर्थ आता हो, बिल्कुल आप तो पहले ध्यान से पढ़ो उसे, थोड़ा सा पढ़ना है, ज़्यादा देर तक अपने को इंटरेस्ट नहीं लेना, अपने को अवार्ड नहीं लेना है कि नहीं हिंदी में अनुवाद करके अपने को अवार्ड मिलेगा, ठीक है। चलिए, तो अपने को पढ़ना है और पढ़ने के बाद में प्रश्नों को जैसे ही पढ़ोगे और उसी का उत्तर उसमें छिपा मिलेगा। जन्मभूमि कस्मात् गरिष्यसि, जन्मभूमि किससे भी बढ़कर है, तो ये लिखा हुआ है जननी जन्मभूमि से स्वर्गादीपी गरिष्यसि, तो जन्मभूमि जो है स्वर्गादीपी गरिष्यसि, यहां से कस्मात् हट जाएगा और स्वर्गादीपी स्वर्ग से भी बढ़कर है। ये लिखना, पूरा लाइन मत लिखना, यहां से देखिए कस्मात् हटाना है और स्वर्गादपि लिख देना है। माता इति का कथयति, माता भूमि इति का कथयति, माता भूमि है ये किसने कहा था, यहाँ पे कहा था वैदिक ऋषि कथयति, तो का हटा देना है और उसकी जगह पे क्या लिख देना है, वैदिक ऋषि। प्रश्नों को देखिए, प्रश्न का आंसर आप यदि कहोगे ना कि वैदिक ऋषि इति कथयति माता भूमि आ पुत्रम पृथिव्या, तो सही है, पर वो सामने वाला समझेगा कि ये तो मूर्ख है, पूरे का पूरा उसमें से वो टिप के लिख रहा है। तो अपना थोड़ा सा दिमाग का ढक्कन खोलो और उसमें थोड़ी सी मेरी बातों को बिठा लो। मैं क्या बोल रहा हूँ कि माता इति का कथयति, प्रश्नों के लिए का है, किम है, कस्मात है, कस्य है, ये चीजें हट जाती है और उसकी जगह पर लिख जाती है, तो वैदिक ऋषि आ जाएगा, है ना। अस्य गद्यांशस्य सारम लिखत, इस गद्यांश का सार क्या है, इस गद्यांश का सार जो है ना, अस्य गद्यांश सारम यत् अस्माभिः देशस्य देशवासीनां चा सेवा सतत करनिया, हमें इस देश के सभी लोगों की, यहां से देखा देशस्य देशवासीना चा सेवा सतत करनिया, इतना हो गया ये। तो अस्य गद्यांश सार यत अस्माभि ने हमें भी, है ना, देशस्य और आगे पूरा का पूरा जाएगा। स्वर्गात शब्दे विभक्ति का, स्वर्गात शब्दे का विभक्ति अस्ति, तो स्वर्गात में आपकी पंचमी विभक्ति, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना है। चलिए इसी के आगे वाला है ना, ये संस्कृत भाषा का, इससे आपका निबंध भी कंप्लीट हो जाता है, पूरे का पूरा आप निबंध में लिख के जाओगे तो चार नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। कभी कभी है ना वो दे देता है, तो कई बच्चों का क्या संस्कृत भाषा का निबंध नहीं आता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, इसे वो टिप टॉप के लिख दो, ठीक है, ये निबंध के लिए। वैसे निबंध मैंने अपने को अच्छे से सोल्व करा दिया है और समझाया है, यहाँ पर भी थोड़ा समझते हैं, समझ में आ जाएगा। देखिए, संस्कृत भाषा अस्माकं देशस्य प्राचीनतमा भाषा अस्ति। संस्कृत भाषा हमारे देश की प्राचीनतम भाषा है। प्राचीन काले सर्वे एव भारतीया संस्कृत भाषा एव व्यवहारं कुर्वन्ति स्म। प्राचीन काल में सभी भारतीय ही संस्कृत भाषा का ही व्यवहार करते थे। जैसे अपन आज हिंदी का प्रयोग करते हैं ना, कहीं पे जाओगे तो हिंदी बोलोगे, ठीक है, चाहे आप पंजाब के हो, ये इसी तरह जो लोग व्यवहार में ना अधिकतर संस्कृत भाषा का पहले लोग व्यवहार में लाते थे।
कालांतरे विविधा प्रांतीया भाषा प्रचलिता, समय के साथ विभिन्न प्रांत की भाषा प्रचलित हुई, किंतु संस्कृतस्य महत्तम अद्यापि अक्षुण्णं वर्तते। संस्कृत भाषा का जो महत्व है वो आज भी दुर्लभ है। सर्वे प्राचीन ग्रंथा, सारे प्राचीन ग्रंथ, चत्वारो वेदस्य, चारों वेद संस्कृत भाषायामेव सन्ति, संस्कृत भाषा में ही है। ठीक है, संस्कृत भाषा भारत राष्ट्र से एकतया आधार अस्ति। संस्कृत भाषा क्या भारत राष्ट्र की एकता का आधार है। यहाँ से अपन थोड़ा सा छोटा करते हैं भैया और समझते हैं। उपयुक्त गद्यांश उचित शीर्षकम लिखत, इस गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है? संस्कृत भाषा। और अस्माकं देशस्य प्राचीनतमा भाषा का, इस देश की सबसे प्राचीन भाषा है, तो अस्माकं देशस्य प्राचीनतमा भाषा संस्कृत भाषा। सर्वे वेद ग्रंथा कस, कस्याम भाषाया सन्ति, तो पूरे में देखो सब बात सीधी सी बात है ना, संस्कृत भाषा संस्कृत भाषा संस्कृत भाषा ये देखो ध्यान से समझोगे तो, पर इसको ट्रे के माध्यम से नहीं करना, अपने को साथ ध्यान से समझना और अपन ने समझ भी लिया ऊपर। सर्वे वेद ग्रंथा कस्याम भाषा संति, किस भाषा में है, तो अपन ने लिखेंगे संस्कृत भाषा। भारत राष्ट्र से एकतया आधार का, तो भारत राष्ट्रीय एकतया आधार संस्कृत भाषा। कस्य महत्तम अद्यपि अक्षुण्णं वर्तते, किसका महत्व आज भी दुर्लभ है, तो संस्कृत महत्वम अद्यपि अक्षुण्णं वर्तते। इतनी चीजें क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अब अगला है आपका संसारे अनेकासाम दुखानाम मूल कारणम अज्ञानम, अज्ञानात् एव समाजे नाना विकार जन्म भवति, हिंसा भ्रष्टाचार दया ये उपद्रवा असमान पीड़ित यंती। ठीक है, अज्ञानात् एव समाजे नाना विकार जन्म भवति। देखो अज्ञानता के कारण ही समाज में नाना का मतलब था विभिन्न प्रकार के, है ना, जन्म विकार उत्पन्न होते हैं या जन्म लेते हैं। हिंसा भ्रष्टाचार दया ये उपद्रवा असमान पीड़ितयन्ति, हिंसा भ्रष्टाचार ये उपद्रव, ठीक है, किसके कारण ही होते हैं, उत्पन्न होते हैं हमारे अज्ञानता के कारण ही। तेषां मूले अशिक्षा एव वर्तते, इन सब का, ठीक है, मूल कारण ये है कि अशिक्षा है। वयम शिक्षया प्रकाशेन अज्ञानस्य अंधकारः अहर्तु सज्जना भवेम। हम जो है, हम, ठीक है, अज्ञानता ये शिक्षा के प्रकाश से इस अज्ञानता के अंधकार को दूर कर सकते हैं और सज्जन बन सकते हैं। समझ में आ रहा? देखिए कम कम समय में मैं प्रयास कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो लंबा ना बने और समय आपके पास कम है, लेकिन मुझे कवर भी पूरा कराना है, है ना। मैं कैसे कह सकता हूँ कि यही प्रश्न आएगा, मैं वही चीज़ बताऊंगा मोस्ट मोस्ट मोस्ट। जिन बच्चों को वास्तव में अच्छे नंबर चाहिए ना, बिल्कुल आप तो कंप्लीट करो और शांति से पढ़ो। चलिए इसके बाद में यहाँ से अपन प्रश्नों को देखते हैं इनके। अस्य गद्यांश शीर्षक क्या है? ठीक है, अज्ञानम। दुखानाम मूल कारणम क्या है? अज्ञानम। ठीक है, यदि अब तीसरे की बात करें, समाजे अनेके विकारा कथम जायन्ते, समाज में अनेक विकार किसके कारण उत्पन्न होते हैं? तो ये अज्ञानात आ जाएगा। के उपद्रवा असमान पीड़ितंती, तो कौन कौन से उपद्रव उत्पन्न हो रहे हैं? तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है हिंसा, भ्रष्टाचार, दया, ये लिखा ना ये, बिल्कुल आप तो इसमें से कंप्लीट करो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको पूरी चीज़ें समझा रहा हूँ। अज्ञानात् शब्दे का विभक्ति अस्ति, तो अज्ञानात् में जाएगा आपका पंचमी विभक्ति। हो गया इतना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका स्वस्थ शरीरे एवं स्वस्थ बुद्धि वासित वस्ती। स्वस्थ शरीर में शुद्ध बुद्धि का वास होता है। स्वस्था बुद्धि एवं स्वस्थ विचार नाम जननी अस्ति। स्वस्थ बुद्धि ही स्वस्थ विचारों की जननी होती है। व्यायामशीला मनुष्य एवं निरोगा चिरंजीवी च भवति। व्यायाम करने वाला व्यक्ति क्या होता है? निरोग होता है, चिरंजीवी ना अमर भी होता है। ठीक है, व्यायामशीला मनुष्य प्रायाणेन रोगना ना भवंती। व्यायामशील करने वाले मनुष्य किसी भी रोग से पीड़ित नहीं होता है, वो निर्गुण निर्दोष होता है, निर्गुण होता है, मतलब ठीक है, वो किसी रोग से से पीड़ित नहीं होता है। विविध रोगानाम चिकित्सा अपि व्यायामेन संभव होती। विभिन्न प्रकार के जो रोग हैं उन सब का चिकित्सा यानी उन सब का उपाय दूर करने का वो व्यायाम से कर सकते हैं। अतः जीवन से करते व्यायाम परम आवश्यक है। हो गया भैया। यहाँ से आप उपयुक्त गद्यांश से शीर्षक लिखना है, तो इसका शीर्षक क्या बनेगा? व्यायाम। ठीक है, स्वस्थ बुद्धि कुत्र वासति, स्वस्थ बुद्धि में किसका वास होता है? स्वस्थ बुद्धि में किसका वास होता है? ठीक है भैया, तो स्वस्थ बुद्धि में, स्वस्थ बुद्धि में किसका वास होता है? यहाँ पर लिखा ना ये स्वस्थ बुद्धि स्वस्थ शरीर वस्ती स्म, ये लिखा ना। ठीक है, अगला है आपका के का एवं निरोगा।
कौन निरोग रहता? व्यायामशील मनुष्य का लिखा है, व्यायामशील मनुष्य एवं निरोगा चिरंजीवी जब होती। तो अपने को उसमें से पूरा नहीं टिपना है, प्रश्न के अकॉर्डिंग डालना है। का एवं निरोगा तो व्यायामशील मनुष्य एवं निरोगा, यहाँ तक हो गया। ठीक है, विविध रोगानाम चिकित्सा केन संभव थी, तो विभिन्न रोगों की चिकित्सा किसके कारण संभव है? तो विविध रोगानाम चिकित्सा व्यायामेन संभव थी। हो गया। का स्वस्थ विचार नाम जननी अस्ति, कौन स्वस्थ विचारों की जननी है? तो यहाँ पर आ जाएगा आपका बुद्धि, स्वस्थ बुद्धि। ठीक है, तो ये आपका स्वस्थ बुद्धि आ जाएगा। ठीक है भैया, आप तो बढ़िया से कंप्लीट करो। इसके बाद में अपन यदि बात करते हैं तो आगे एक और यहाँ पर देखते हैं अपन, कस्मिचित प्रदेशे कश्चित नदी प्रवृत्ति स्म। किसी प्रदेश में एक नदी बहती थी। न-, नदी तीरे कश्चन सन्यासी स्वशिष्य सह आश्रम निर्मायान वसति स्म। वो ग-, नदी के किनारे किसी सन्यासी ने अपने शि-, शिष्यों के साथ एक आश्रम का निर्माण किया और रहते थे वहां पर। एकदा सन्यासी शिष्य सा नद्या अपरम तीरम गंतुम एकाम नौकाम आरूढ़वान। ठीक है, तो इस तरीके से जितने मैंने आपको ऊपर वाले बताए उनके तरीके से आप कर सकते हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है आपको। ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं आप, क्योंकि समय ज़्यादा लंबा हो रहा है इसलिए मैं आपको यहाँ पर इतनी चीज़ें कंप्लीट करा रहा हूँ। ये हो गया है। इसके बाद में मैंने आपको यहाँ पर देख लिया भारतस्य हिमालय वाला, ये वैसे पिछले वीडियो में बता दिया है, नहीं देखा तो देखना है। ये हो गया इतना। एक और यहाँ पर मैंने छोड़ दिया है, ये दो आगे के, ये भी मैंने पिछले वीडियो में कवर करा दिए थे। ठीक है, ये हो गया इतना। इसके बाद में ये बढ़िया से कंप्लीट करो, है ना, आप तो बढ़िया से सारी चीज़ें मैं समझा रहा हूँ अच्छे से आपको, है ना भैया। इसके अलावा अतिरिक्त आपको थोड़ी सी चीज़ें आप पढ़ेगा ध्यान से और एक एक बार आप इनको पढ़ लीजिएगा। यहाँ से देखिएगा, ये आपका थोड़ा सा 2023 में सप्लीमेंट्री कॉपी में आ गया था। ये आपका देख लीजिएगा, ये आपका प्रश्न बैंक में है और थोड़ा समझा देता हूँ मैं इसको। सूर्यवंश राजा का आसित, यहाँ पर लिखा था सूर्यवंश राजा सागरा आसित। ठीक है, सागरा किम कृतवान, तो इसने अश्वमेघ यज्ञ किया था, तो सगराह अश्वमेघ यज्ञ कृतवान। यज्ञस्य विघ्ना कर्तुम का मार्ग चिंतितवान इंद्रा। इंद्र ने सोचा साहब कि ये सफल हो जाएगा तो ये तो इसको सिंहासन मिल जाएगा। सबसे ज़्यादा डरपोक इंद्र, कुछ नहीं करता। कोई व्यक्ति, कोई भले ही राक्षस तपस्या करे, सबसे पहले उसको यही शंका होती है, नहीं नहीं अपने से छीन लेगा, छीन लेगा। ठीक है, तो ये यहाँ से इंद्र आ जाएगा इसमें, विघ्न कृत मार्ग चिंतन यज्ञस्य।
ठीक है, और यहाँ पर, और यहाँ पर आपका जाएगा ध्यानेने का अस्ति, तो ध्यान में कौन मग्न था, कपिल मुनि अस्ति। ये आप कर सकते हैं ना भैया। इसके बाद में आपको एक और जब बता रहा हूँ मैं आपको, यहाँ पर ये भी आपको थोड़ा सा पढ़ लेना है, पढ़ के जाना है, ठीक है। ये आपके चांस कम है, पर वो, वो मैंने जो बताया उनके ज़्यादा है, पर लेकिन ठीक है, कुछ भी हो सकता है, कभी भी समय का भरोसा को नहीं, कब पलटी मार जावे, ठीक है। ये आपको यहाँ से इसका आंसर ये पढ़ना है, पढ़ने में कोई दिक्कत थोड़ी है ना, एक एक बार देख के जाओगे, आंसर भी तो बता रहा हूँ मैं आपको। ये इतना है, इसके बाद में ये यहाँ से सातवां वाला ये करना है आपको, बाकी तो ये उत्तराया वाला तो हो गया, मैंने पिछले वीडियो में बता दिया आपको, हो गया भैया। इसके बाद में यहाँ से ये छठा, ये पढ़ के जाना थोड़ा सा, इनके अलावा एक भी अलग से नहीं आएगा, ये भी गारंटेड है। और इनमें आधे जानता तो फालतू भी है, पर मैंने सभी चीज़ें बताई आपको ताकि हमारे बच्चों के नंबर ना कटे, बस केवल हमारा उद्देश्य यही है। हो गया इतना, ठीक है। चलिए, तो ये आपटित गद्यांश से संबंधित जितनी चीज़ें थी मैंने आपको अच्छे से सोल्व करा दी। अगले वीडियो में मिलते हैं, बढ़िया से आपको मेहनत पड़ी करिए, ठीक है। आपके साथ कंधे से कंधा लगाकर मैं भी आपको अच्छी अच्छी चीज़ें प्रोवाइड करा रहा हूँ। सेवायाम, सबसे पहले किसी भी अवकाश को लिखते समय सबसे पहले कुछ विनम्रता वाली बातें लिखनी पड़ती। तो सेवायाम माननीय प्राचार्य महोदया, माननीय प्राचार्य महोदय, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय उज्जैन नगरम मध्य प्रदेश, यहाँ पर आपका जो स्थान है वो लिख सकते हैं। इतनी चीज समझ में आई। विषय जो है इसको उठा के अपने को यहाँ पर रखना है, इसके सीध में सेवायाम की जगह पर, ठीक है। ये बिल्कुल आपकी कॉपी की लाइन हो गई है, इसको अब कॉपी में लिख के बता दूंगा, पहले अपन समझा देते हैं आपको, है ना। विषय हो गया आपका अवकाशार्थम प्रार्थना पत्रम, अवकाश यानी कि छुट्टी की एप्लीकेशन हेतु आवेदन पत्र। चलिए अब यहां से मेन चीज है एक एक शब्दों को ध्यान से समझना। तो यहां से देखिए, महोदय सविनयम निवेदनम अस्ति। देखिए सविनयम का मतलब होता है आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है। यद, यद का मतलब होता है कि, क्या होता है यद मतलब कि, यहां पर लिख दूं यद मतलब हो गया कि। अहम का मतलब होता है मैं, अहम मतलब क्या होता है मैं। अज्ञ का मतलब होता है आज। ध्यान से देखो आप तो एक एक चीजों का अर्थ समझो। सविनयम निवेदनम अस्ति, सविनय निवेदन है कि मैं आज। सहसा का मतलब होता है बुरी तरह, ज्वर पीड़ित हो, बुखार से पीड़ित, और अस्मि मतलब हूँ, मैं बुखार से बुरी तरह पीड़ित हूँ। अतः विद्यालयम आगंतुम असमर्थो अस्मि। अब ये लाइन का अर्थ तो आप खुद भी बना सकते हो कि विद्यालय आने में क्या हूँ, असमर्थ हूँ, कम से कम ज़्यादा नहीं तो मेरे को पाँच छः महीने की छुट्टी तो दो, ठीक है। ऐसा करो पेपर कैंसिल कर दो संस्कृत का, सबसे बढ़िया काम रहेगा। ये हमारे बच्चे जो सोच रहे हैं ना, बिल्कुल घबराओ मत आप, ठीक है। नौ फरवरी के दिन आपका एग्जाम है ना संस्कृत का, और मैं दावा डंके की चोट पे कहता हूँ कि हारे का सहारा NCERT coaching हमारा, ठीक है। आप तो बिल्कुल संकोच मत करो, जो चीजें बता रहा हूं ना उसमें से नहीं फंसती है ना तो गारंटी मेरी है, ठीक है। मेरे पे दोष देना आप तो, ठीक है भैया। अब ये आप टेंथ में हो, चाहे कोई बच्चा नाइन्थ का देख रहा हो तो भी घबराइए मत, बिल्कुल अवकाश यही आने वाली है, ठीक है। अतः विद्यालय आगंतुम असमर्थो अस्मि, विद्यालय आने में मैं क्या हूँ, असमर्थ हूँ। कृपया मम पंच दिवास नाम, कृपया मुझे पांच दिन की अवकाशम स्वीकरंतु, पांच दिन की अवकाश देने की कृपा करें। भवदीया शिष्या, एक शब्द यहाँ पर ध्यान देना है अवकाश लिखते समय। यहाँ जो है, ठीक है, यहाँ पर है लड़की समृद्धि, और हमारे भैया उन जो है, ठीक है, वो उनको लगेगा विसर्ग। जैसे नीचे वाली एप्लीकेशन में आप देखिएगा, ये शब्द बहुत ध्यान देना है, लड़के है तो भाई साहब विसर्ग लगेगा, बड़ा की मात्रा नहीं लगेगी। यहां से देख लो आप, रवि ए भवंताम शिष्या, शिष्या ये भी शिष्या है और ये भी शिष्या है। लड़की का नाम आएगा तो बड़ा की मात्रा आएगी। देख लो ना तो भवदीया में है विसर्ग ना शिष्या में है, और यहाँ पर दोनों में ही क्या रहेगा, भवदीय शिष्या। और आगे बढ़ा दे, बता देता हूं उसको समझने के लिए आपको, यहाँ पर समझो, आप कहोगे कि वहां पे नहीं था, यहाँ पे देखो भवदीय शिष्या, लड़के का जब नाम रहेगा तो दोनों में विसर्ग रहेगा, शिष्या और भवदीय दोनों में। यहाँ पे सार्थक भारद्वाज लिखा हुआ है, ये एक नंबर काट देता है यहाँ से, ठीक है। और बढ़िया से करो। फिर अपने को दिनांक है तो दिनांक बच्चे के मन में शंका थी संस्कृत की भाषा में लिखना, नहीं हिंदी के में भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आएंगे नंबर, बिल्कुल भी आप तो संकोच मत करो ना। और कक्षा दसवीं आ वर्ग, यहाँ नवमी में हो तो नवमी लिख देना और ख़त्म हो जाएगा। तो समझ में आया है कुछ, ठीक है, अवकाश कैसे लिखनी है। अब रही बात इसको लिखने का तरीका, तो थोड़ा सा एक बार मैं इसको तरीके को भी आपको थोड़ा सा बच्चे के द्वारा लिखवाया था मैंने एक जगह पर, बता देता हूँ। सफाई आपके हाथों में है, ठीक है, बिल्कुल आपको बढ़िया से ध्यान देना है। ये ज़्यादा आपको कंफ्यूजन नहीं होना है कि नहीं यार भैया कैसे लिखेंगे। देखिए सेवायाम का देखिए विषय आ गया, विषय के बाद महोदय आ गया है, यहाँ से सभी ने ये, ये इसकी सिद्ध में है, बाकी सारी चीज़ें आपके सामने स्ट्रक्चर है, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
ये देख सकते हैं आप, बढ़िया से कंप्लीट करना है आप तो। हमारे जो बच्चे बिल्कुल टॉपर है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, हर बच्चा जो है टॉपर है, बस स्वयं को पहचानने की जरूरत है। हर बच्चा पास होगा, हर बच्चा, क्योंकि हर एक का सहारा NCERT coaching हमारा। संस्कृत भाषा अस्माकं देशस्य प्राचीनतमा भाषा अस्ति। देखो संस्कृत भाषा अस्माकं का मतलब क्या होता है? हमारे देश की। तो मीनिंग, मीनिंग क्या बना आपका? संस्कृत भाषा हमारे देश की प्राचीनतमा भाषा अस्ति, पुरानी भाषा है, पुराने जमाने की भाषा है। प्राचीन काले पुराने समय से ही, सर्वे का मतलब होता है सभी, सर्वे मतलब क्या होता है? सभी। भारतीय यानी भारतीय, और एव का मतलब होता है ही, क्या होता है? ही। एक एक चीजों को ध्यान से समझो आप तो। प्राचीन काले सर्वे एव भारतीय, प्राचीन काल में सभी भारतीय ही संस्कृत भाषाया, संस्कृत भाषा का एव ही व्यवहारम कुर्वन्ति स्म। स्म का मतलब करते, इसका मतलब इसमें मतलब थे, और कुर्वन्ति मतलब करते थे। ठीक है, तो क्या बना लाइन का अर्थ है कि प्राचीन काल में सभी भारतीय ही संस्कृत भाषा का व्यवहार करते थे। यानी हम जो बोल रहे हैं, अपन जो बोल रहे हैं, अभी आज किस में बोल रहे हैं? हिंदी लैंग्वेज में बोल रहे हैं। इसी तरह पुराने जमाने में लोग व्यवहार की भाषा जो थी वो क्या थी? संस्कृत थी। दो लाइन समझ में आई तो हाँ करो, ध्यान से समझो। मेरा उद्देश्य ये है कि आपको एक एक चीजें क्लियर हो। ठीक है, कालांतरे, कालांतरे का मीन्स होता है समय के साथ। कालांतरे का मतलब होगा समय के साथ। विविधा यानी कि विविध, प्रांतीय यानी राज्य, भाषा प्रचलिता अभवन, समय के साथ विभिन्न प्रांत की भाषा प्रचलित हुई। जैसे आपकी पंजाबी हुई, सिंधी हुई, गुजराती हुई, तेलुगु हुई, ये सब भाषाएं प्रचलित हुई। किंतु संस्कृतस्य महत्वम, संस्कृतस्य जिसमें ये आधा सा और या रहता ना, इसका मतलब होता है का की के, यानी जैसी जरूरत बोले बोलते, जैसे बोलते ना राम की, रामस्य, रामस्य भ्राता, राम का भाई, और सीता सखा, ये सॉरी हाँ तो सखी, तो ये सीता की सहेली। तो इस तरह से काकी के निकलता है, मतलब किसका? आधा सा और या का, यानी सिया का। तो किंतु संस्कृतस्य महत्तम अज्ञपि, अज्ञपि का मतलब होता है आज भी। इसमें दो वर्ड जुड़ा है, अज्ञ धन अपि, अज्ञपि ना आज भी, अक्षुण्णम वर्तते, आज भी क्या है? दुर्लभ है।
समझ में आ रहा तो हाँ करो, ठीक है, वरना अभी वीडियो छोड़ के चले जाओ, क्योंकि देखिए संस्कृत का स्क्रीनशॉट तो आप ले लोगे, लेकिन समझना बड़ी चीज है। और यदि एक बार समझ में आ जाए तो चाहे आप टेंथ में हो चाहे नाइन्थ में हो, ठीक है, आपको याद कराने की जवाबदारी मेरी, याद अच्छे से होगा। क्या बोली मैंने लाइन पहली, यहां से अपन फिर से रिपीट करेंगे, कोई दिक्कत नहीं, शांति से पढ़े। जिस बच्चे को सब्र और शांति नहीं है वो आराम से वो जीवन में कभी सफलता नहीं पाएगा। संस्कृत भाषा अस्माकं देशस्य प्राचीनतमा भाषा अस्ति। संस्कृत भाषा हमारे देश की सबसे पुरानी भाषा है। प्राचीन काले सर्वे एव भारतीया संस्कृत भाषाया एव व्यवहार कुर्वन्ति स्म। प्राचीन काल में सभी भारतीय संस्कृत भाषा का व्यवहार करते थे। कालांतरे समय के साथ विविधा प्रांतीय भाषा प्रचलिता भुवन। समय के साथ विभिन्न प्रांत की भाषा प्रचलित हुई, किंतु संस्कृत महत्वम अद्यपि अक्षुण्णम वर्तते, और संस्कृत भाषा का महत्व आज भी दुर्लभ है। सर्वे प्राचीन ग्रंथा, सारे प्राचीन ग्रंथ, चत्वारो वेदस्य, चारों वेद संस्कृत भाषायामेव सन्ति। सभी प्राचीन ग्रंथ चारों वेद संस्कृत भाषा में ही है। संस्कृत भाषा भारत राष्ट्र से एकतया आधार अस्ति। संस्कृत भाषा क्या है? भारत राष्ट्र की एकता का आधार है। आगे बढ़ते हैं। संस्कृत भाषाया ये आपको यहां से नहीं करना है ना बेटा, ये अब चार नंबर में आता तो ये यहां से यहां तक आपको नहीं करना है। ये मैंने जो टिक मार्क किया इसको आपको लाइन को कट कर देना, यहां से पढ़ेंगे बाकी। संस्कृत भाषाया स्वरूपेण रूपम पूर्ण रूपेण वैज्ञानिक अस्ति। संस्कृत भाषा क्या है? पूर्ण रूप से वैज्ञानिक पद है। बस इतना सा ये वर्ड आपको चाहो तो लिख सकते हैं, इतना सा आपको ये लिखना है। मैं यहाँ पर निशान लगा, ऊपर का हो गया इतना लिख दिया। फिर बस इन सबको मारो गोली, क्योंकि चार नंबर में हमको खास खास चीजें लिखनी है केवल। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से अपने को पढ़ना है। संस्कृत भाषा एवं भाषेन भारतस्य प्राणभूता भाषा अस्ति। संस्कृत भाषा ही भारत राष्ट्र की क्या है? प्राणभूता, यानी कि क्या है आपकी प्राणवायु की तरह भाषा है। राष्ट्रस्य एकम चा साध्यति, ये राष्ट्र को एक बंधन में पिरो के रखती है। ठीक है भैया, बस इतना आपको कर लेना, बस इतना ही बहुत है, ज़्यादा लंबा चौड़ा आपको लिखने की जरूरत नहीं। ये आपको लिखना है, ठीक है, मैं बता रहा हूँ। और यहाँ से ये लाइन लिखनी है और बाकी ये देखिए यहाँ से तो आपको यहाँ तक लिखना है, पहली चीज़ समझ में आ गया, ऊपर से कर लो कंप्लीट इतना अस्थि तक। अस्थि के बाद में एक लाइन यहाँ से उठा के लिख लेना है ये, और फिर डायरेक्टली यहाँ से कूद के एक लाइन कर लेना है। ठीक है, हमारे बच्चों को अच्छे नंबर आए, बस इसी उद्देश्य से मैं कार्य कर रहा हूँ। तो ये मैंने आपको संस्कृत भाषा का महत्व बता दिया है। एक और कालिदास का कर लेना बस, दोनों के अलावा आपको कोई सी चीज़ करने की जरूरत नहीं। वैसे हर साल ही नाइन्थ और टेंथ में संस्कृत भाषा का निबंध आता ही है, चाहे आप 2023 में एग्जाम दे के आए हो, चाहे 2024 में आप एग्जाम दोगे, आप चाहे 25 में दोगे, चाहे 27 में दोगे, बने 30 में दोगे, संस्कृत भाषा का निबंध आता ही है। क्योंकि संस्कृत नाम है और विषय संस्कृत और संस्कृत भाषा का निबंध नहीं आएगा तो फिर क्या आएगा। हर साल आता है। मैं जब टेंथ क्लास में था जब से आ रहा है। तो आलस्यम यानी आलस ही, यानी आलस ही मनुष्य नाम मनुष्य का शरीर का महान रिपु, रिपु है ना मतलब तो शत्रु, तो आलस्य ही मनुष्यों के शरीर में रहने वाला महान शत्रु है। ठीक है, नास्त्योघ्यम समो बंधु कृत्वा यम नाव सीदति। ठीक है, तो यानी कि आलस्य ही मनुष्यों के शरीर में रहने वाला महान शत्रु है। परिश्रम के समान कोई भी बंधु यानी भाई कोई सखा नहीं है जिसने परिश्रम करके व्यक्ति जिसे व्यक, करके व्यक्ति कभी भी दुखी नहीं होता। मतलब परिश्रम का बराबर तो कोई भी आ, कोई बंधु नहीं है, कोई हमारा सखा नहीं, मित्र नहीं। जैसा आप अभी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और इसमें जो बच्चा अच्छी मेहनत करेगा ना, आपको भले ही लगता हो, कई बच्चों को ये लगता हो कि रियल पेपर आएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, कहीं भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, किसी के पास कोई ढूंढने की जरूरत नहीं है। यदि आप मेहनत करोगे, परिश्रम करोगे तो दो से तीन दिनों में, संस्कृत इतनी सरल है, दो से तीन दिनों में टॉपर बन सकते हो। और आप सब जानते हो कि मैंने आपसे वादा किया है अब की बार नब्बे पार। ठीक है, इन बच्चों की तरह आपको अच्छी परसेंटेज बनानी है तो मैं जो सीरियल बाय सीरियल बता रहा हूं, प्ले लिस्टों को जरूर चेकआउट करो। ज़्यादा से ज़्यादा दस वीडियो रहेंगे और दस दस मिनट के रहेंगे, यानी अपन बात करें तो मुश्किल से दो घंटे, और आपको होगा तो एक सलंग वीडियो में भी मैं आपको जोड़ के बता दूंगा। चलिए शुरू करते हैं ना। ये तो पहला हो गया श्लोक। अगला क्या है अपना, गुनी गुणम वेत्ति। गुनी गुणम वेत्ति, देखिए गुणवान ही गुणों को जानता है, ना वेत्ति निर्गुणो। अब कोई भी जो गुणहीन रहेगा, जो व्यक्ति लायक नहीं रहेगा, जो व्यक्ति समझदार रहेगा, वही बातों को समझेगा। यानी जिस तरह मैं आपको कह रहा हूं बार बार कि मैं आपको नब्बे परसेंट पार करा दूंगा, उसी तरह जो बच्चे को भरोसा है उसी को भरोसा होगा, और जिसको भरोसा नहीं है उसके लिए अपन कुछ भी करके बता देंगे ना, जब भी उसे भरोसा नहीं होगा। इसी तरह इस लाइन में भी बोल रहे हैं कि गुणो ही गुणी गुणम वेत्ति ना वेत्ति निर्गुण, यानी निर्गुण व्यक्ति को, यानी गुणहीन जो व्यक्ति है उसको गुण नहीं जानेगा, वो गुणवान ही गुणों को जान पाएगा। बलि बलम वेत्ति, बलवान व्यक्ति ही बल को जानता है और ना व्यक्ति निर्बल, दुर्बल जो व्यक्ति रहेगा, अशक्त जो रहेगा, वो बल को नहीं जानता है। पीको वसंतस्य गुणम, मोर जो है वसंत है, कोयल जो है, कोयल ही वसंत ऋतु को जानती है ना वायसा, ठीक है, ये लिखा ना गुणम ना वायसा, ठीक है, कोवा नहीं। करी चा सिंहस्य, शेर ही, शेर के बल को ही, ये लिखा ना करी चा सिंहस्य बला ना मुस्का, यानी कि हाथी के जो बल है ना, शेर के बल को हाथी ही जानता है और चूहा नहीं। तो ये आपका दूसरा श्लोक है, ठीक है, दो हो गए हैं। इसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं तो तीसरा जो है ये यहाँ से रहेगा आपका, जो सरल रह गए वो कर लेना है, दो आएंगे आपके उसमें। इसके बाद में ये चौथा है, यहाँ से देख सकते हैं आप तो, ठीक है, हो गया भैया। आप तो जितने चीज़ें मैं बता रहा हूँ कंप्लीट करो, मेरी जवाबदारी आपको अच्छे अंक दिलाने की। यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच है, जो अच्छा लगे वो करो, ऐसा थोड़ी कि ये बोल रहे हैं अपन। इसके बाद में करना चाहो तो ये आपके लायक है। यहाँ से जी आरक्षणम आमंत्रम क्षरम नास्ति नास्ति मूल नोषधम आयोग्यः पुरुषा नास्ति योजक स्थिता दुर्लभा, ये आप कर सकते हो, करना चाहो तो, ठीक है, कर लेना है कंप्लीट।